How to fix OnePlus 7T Pro Volume Button Not Working Problem नमस्कार दोस्तों तो आगर है अब सभी का अतिकिराज योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने OnePlus की डिवाइस में Volume Button Not Working Problem Solve कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर Volume Button काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर क्या Problem हो सकते हैं अगर दोस्तों Volume Button काम नहीं कर रहा है तब तो फिर दोई Reason हो सकते हैं एक दोस्तों यहाँ पर हो गया आपका Hardware Problem और दूसरा Software Issue ठीक है? Hardware या फिर Software के वज़े से यह Problem आते हैं Basically यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ Solutions बताऊंगा Software के Related और कुछ Solutions बताऊंगा Hardware के Related कि आपको क्या करना चाहिए और दोस्तों अगर आपको कुई Temporary Solutions चाहिए मान लिजे आपको Volume Button काम नहीं कर रहा है लेकिन आपको Use करना है, Volume, Control करना है तो इसके लिए भी मैं आपको कुछ Temporary Solution बता लेता हूँ ठीक है? जानने के लिए वीडियो को अन तक देखे और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको Link मिल जाएगा किसी भी Problem के Regarding पर आप हमें Twitter पर Follow करके Message कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको करना क्या है अगर यहाँ पर आपको Problem आ रहा है तो तो आप दोस्तों Mobile को Restart करके देखें अगर Restart के बाद Problem सौल्फ हो जाते हैं तो ठीक है लेकिन Restart के बाद भी दोस्तों अगर आपको Problem आ रहा है अभी भी Volume बटन काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों आप Mobile पे चेक कीजिए कुई ऐसा Bad Applications तो नहीं है जो कि आपके फोन को डेमेज कर रहा हूँ तो अगर Bad Application है कुई भी Unknown Website से इंस्टोल किया हूँ अप्लिकेशन कुछ ऐसा अप्लिकेशन जो कि Normal नहीं है उनको Delete कर दीजिए ठीक है उनको Delete कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आप दुबारा से चेक करके देखिए अगर Problem Solve होते है ठीक है अगर Solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप Mobile को Safe Mode पे एक बार रिबूट करके देख सकते हैं Power Button को Press and Hold कीजिए Power Off के Switch को 2 सेकंड क्लिक करके राखिए और Safe Mode पे रिबूट आप कर पाओगे OK करना है उसके बाद रिबूट हो जागा ठीक है तो ये करने के बाद दोस्तों चेक कीजिए अगर आपका Problem Solve होते है तो ठीक है अगर आपका Problem अभी भी Solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको करना है Next Solution Next आपको जाना है Setting पर उसके बाद Scroll Down करना है और दोस्तों आपको सिस्टेम पर जाके एक बार Software अपडेट करके देखना है Software अपडेट करके देखिए अगर Problem Solve हो जाते हैं तो दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि ये जो Problem में Software के वज़सी ही आ रहा था तो दोस्तों आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि आपका Problem Solve हो चुका है तो Volume Buttons आप यूज़ करके देख सकते हैं ठीक है लेकिन Software अपडेट के बार भी अगर Problem आ रहा है तो दोस्तों आपका जो Volume Button है वो बिगर चुका है Hardware Issue हुआ है Mobile पे अगर Short Circuit वगएरा हो जाते है तो दोस्तों इस तरीके का Problem होते है ठीक है अगर Mobile पे Short Circuit होते है तो दोस्तों कोई Buttons काम करना बन हो जाते है लेकिन हमारा Mobile चलते है ठीक है अंदर पे कुछ wiring का Problem हो जाते है या फिर कुछ Short Circuit लग जाते है इस पार्ट जो खराब हो जाते है ठीक है तो इसी तरह के से Volume बटन का भी दोस्तों यही रिजन हो सकते है काम जो नहीं कर रहा है तो आप Service Center पे जाए है टेक्निशन को बताए कि यह प्रोब्लम हो आए तो वो फिक्स करके देगा ठीक है मेरे साथ भी ऐसा हुआ था मेरा जो दूसरे मोबाइल था OnePlus में दूसरे मोबाइल है वो ठीक है उसमें मेरा क्या खराब था Power Button तो उसका भी सेमी रिजन था Basically तो SI गरवर Volume Button के साथ भी हो से है तो मैंने भी दोस्तों अपना जो Volume Buttons है उसके अंदर पर जो रहते हैं उसको Change करवाई है तो उसके बाद Solve वाई Problem तो आप भी यह चीज़ कर सकते हैं ठीक है अभी दोस्तों Temporary Resolution पर आते हैं मान लेजिए आप अभी फिलाड Technician के पास जा नहीं सकते हैं आपके पास टाइम नहीं है उपर से Problem भी Solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जाना है Setting यहाँ पर आपको Scroll Down कर लेना है System पर क्लिक करना है Accessibility पर जाना है Assistant Menu या फिर Accessibility Menu को On कर देना है On करने के बाद Allow करना है Got It कर देना है नीचे पर आपको मिलेगा Assistant Menu इथ सकते है Volume Down यहाँ पर कर सकते है Volume Down हो गया यह हो गया Volume Up आप देख सकते है इस चीज़ कर दिया Volume Button के जगे पर तो यह temporary मैं आपको दे रहा हूँ तो डाउनलोड करने की ब Next नहीं है कुछ भी यह तो आप सबyleम कर सकते है लेकिन यह option मिल जाएगा काफी आसानी से, ठीक है, तो temporary यूज कर सकते हैं, कभी कबार दोस्तों, problem आपने आप भी solve हो जाता है, तब तक आप wait भी करके देख सकते हैं, ठीक है, तो इसा भी आप कर सकते हैं, आज के लिए दोस्तों बस इतने हैं, उमिद करते हैं, आपको यह वीडियो है, पसने होगा, thanks for watching